नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी इस वीडियो में। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि लकड़ी का घन फुट कैसे निकालते हैं। आज की वीडियो में हम पूरा स्टेप बाय स्टेप आपको बताएंगे कि लकड़ी का घन फुट किस प्रकार से निकाला जाता है। दोस्तों वीडियो को आप लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दें ताकि ये जानकारी सभी को मिल सके। अगर दोस्तों आप घन फुट के बारे में अच्छी तरीके से जानते हैं तो आप इस वीडियो को स्किप कर सकते हैं। यह उन दोस्तों के लिए है जिनको अभी तक पूरे घन फुट के बारे में जानकारी नहीं है। तो दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों फर्नीचर से रिलेटेड हमारे इस चैनल पर न्यू न्यू वीडियो अपलोड होती रहती है। तो दोस्तों अगर आप न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक कर देना, वीडियो अच्छी ना लगे तो आप डिसलाइक भी कर सकते हो। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ये हमारे दोस्तों जिस प्रकार से ये हमारा फट्टा है, जो इसकी चौड़ाई है वो सात इंच है और इसकी मोटाई मान लो तीन इंच है। और दोस्तों इसकी जो लंबाई है वो चार फीट है। तो दोस्तों आपको कॉपी के जरिए समझाते हैं। इसके लिए दोस्तों दो फार्मूले होते हैं, जो एक फार्मूला एक सौ चौवालीस वाला और जो दूसरा फार्मूला है इंच वाला है। दोस्तों वो फार्मूला सबसे अच्छा और आसान है, क्योंकि अपने बाज़ार में जब भी लकड़ी लेने जाते हैं वो ज़रूरी नहीं है कि वो पूरी फिट में हो। अगर वो इंच में होती है और जो हमारे एक सौ चौवालीस वाला फार्मूला है उसमें पहले हमें इंच को फुट में बनाना पड़ता है। और जो ये सत्रह सौ अट्ठाईस वाला फार्मूला है ये इसलिए अच्छा है क्योंकि लकड़ी इंच में है तो आप इंच में नोट कर सकते हो। जैसे कि दोस्तों ये हमारी सात इंच होगी, आप देख सकते हैं सात इंच, और ये तीन इंच इसकी मोटाई होगी। और जो दोस्तों इस इसकी लंबाई है वो अड़तालीस इंच है। तो दोस्तों आप लंबाई, चौड़ाई और मोटाई आप इंच में लिखो। तो दोस्तों इन तीनों को गुणा करेंगे और उस पर सत्रह सौ अट्ठाईस का भाग देना होता है। ये जो फार्मूला है दोस्तों ये बारह इंच बाई बारह इंच पर काम करता है। जैसे बारह गुणा बारह गुणा बारह सत्रह सौ अट्ठाईस होता है। आप वैसे सत्रह सौ अट्ठाईस याद नहीं रख सकते तो आप इस फार्मूले को याद रखो, ट्रिपल बारह को गुणा करने पर सत्रह सौ अट्ठाईस ही आएगा। तो दोस्तों ये सात गुणा तीन गुणा अड़तालीस करने पर यह हमारा आ गया एक हज़ार आठ है। तो दोस्तों अब इसको एक हज़ार आठ को सत्रह सौ अट्ठाईस पर भाग देंगे।
तो दोस्तों ये हमारा बन गया जीरो पॉइंट अट्ठावन तैंतीस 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 आगे बढ़ेगा। दोस्तों मान लो अगर ये हमारी लकड़ी आपको हज़ार रुपये मिल रही है तो हम जीरो पॉइंट अट्ठावन तैंतीस को एक हज़ार से गुणा करेंगे तो ये जो हमारी लकड़ी है ये बन गई पाँच सौ तिरासी की, पाँच सौ तिरासी रुपये में आपको मिलेगी। दोस्तों जो दूसरा फार्मूला है वो वो एक सौ चवालीस वाला फार्मूला है, तो वो किस प्रकार से काम करता है वो भी अपने देखते हैं। तो दोस्तों उसमें अपने को क्या है, जो इसकी लंबाई है चार फीट है, उसको फीट में लेनी पड़ती है उस फार्मूले में। जैसे कि दोस्तों ये हमारा सात इंच हो गया, सात इंच, और इसकी मोटाई होगी तीन इंच। तो दोस्तों इस फार्मूले में जो इसकी लंबाई है वो फिट में लेनी पड़ती है हमको। जैसे हमारा अड़तालीस इंच है तो उसको चार फीट रखेंगे और इसको भाग देंगे एक सौ चौवालीस से। तो गुणा करते दोस्तों सात गुणा तीन गुणा चार, इसको एक सौ चौवालीस से भाग करने पर तो अपना आएगा सेम ही दोस्तों, दोनों फार्मूले में आएगा सेम ही, ये सेम ही अपना वही आएगा। और एक हज़ार रुपये प्राइस है इसका, तो इसमें भी अपने पाँच सौ तिरासी बनेंगे। तो दोस्तों आप हमें जो comment करके ज़रूर बताना कौन सा फार्मूला अच्छा है और आसान है। तो अगर कोई वीडियो में मिस्टेक हुई हो तो दोस्तों उसके लिए हम क्षमा चाहते हैं। और दोस्तों आप जो भी वीडियो में गलती रही आप हमें बताओ ताकि हम आने वाली वीडियो में इसका सुधार कर सकें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।